हेलो गाइस, welcome और welcome back to my channel. तो आज मैं एक बहुत ही इंटरेस्टिंग चीज़ आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। मेरे बेटे के स्कूल में उनको एक मॉडल बनाने के लिए बोला गया है जो कि है European golden shoe और ballon d'or, जो कि फ़ुटबॉल के awards है। तो देखते हैं मैंने कितनी मेहनत से ये चीज़ें बनाई हैं। तो सबसे पहले मेरे घर पे जो ओल्ड फुटबॉल शू था और ओल्ड फुटबॉल था उसको मैं यूज़ कर रही हूँ। तो मैंने स्प्रे पेंट करने की कोशिश की, गोल्डन स्प्रे पेंट, मुझे लगा बहुत ईजीली होगा, बट वो बिल्कुल भी नहीं हो रहा था इसके ऊपर और बहुत ज़्यादा ड्रिप हो रहा था। तो मैंने फाइनली क्या किया, गोल्डन कलर का जो फेविक्रिल पेंट होता है उससे मैं पेंट कर रही थी। तो इससे काफ़ी अच्छा हो गया था। बस ये है कि आपको दो तीन कोट लगाने पड़े ताकि वो अच्छे से पेंट हो जाए। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैं पेंट कर रही हूँ। तो एक साइड सूखने के बाद दूसरी साइड हमें पेंट करना पड़ता है और क्योंकि विंटर्स है तो इतनी जल्दी सूख भी नहीं रहे थे, बट स्टिल काफ़ी इंटरेस्टिंग प्रोसेस था। तो काफ़ी इजीली पेंट हो गया था। तो अगर आप भी ऐसा कुछ बना रहे हैं तो मैं सजेस्ट करूँगी पेंट यूज़ कीजिए रादर देन स्प्रे पेंट, क्योंकि मेरे तो पैसे वेस्ट हो गए स्प्रे पेंट में। फाइनली काम तो ये पोस्टर जो एक्रेलिक कलर है वही आया है। तो मैं अच्छे से फ़ुटबॉल को पेंट मैंने कर दिया है। तो यहाँ पर मैं फ़ुटबॉल शू को पेंट कर रही हूँ, तो आगे भी करूँगी और पीछे जो स्टड्स होते हैं उनको भी मैं यहाँ पर पेंट करने वाली हूँ। बहुत आराम आराम से दो तीन कोट्स लगाने पड़ रहे हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं बॉल अच्छे से रेडी हो चुका है और शू भी अच्छे से रेडी हो गया है। पीछे स्टड्स भी हमने कर दिए है और ये जो बॉल है उसका बेस हम लोगों ने बना के रखा है, वो मैं आपको आगे बताती हूँ कैसे बनाया है। तो ये सब सूखने के लिए हम लोगों ने रख दिया है यहाँ पर अच्छे से पूरा, you know दो तीन दिन काफ़ी बिजी चला इस वजह से। तो जो फुटबॉल का जो बॉल है उसका बेस बनाने के लिए मैंने नीचे एक नोटबुक लिया है, उसके ऊपर गोल्डन गिफ्ट रैप से मैंने रैप कर दिया है और ऊपर मेरे बेटे का एक टॉय था तो उसको मैंने गोल्डन गिफ्ट रैप से रैप कर दिया है ताकि बेस बन जाए। अब जो दूसरा है गोल्डन शू, उसका बेस बनाने के लिए सबसे पहले मैंने जितने पास मेरे पास जितने भी पुराने नोटबुक्स है सब पे मैंने ब्लैक कवर चढ़ा दिया है और फिर उनको अच्छे से मैंने स्टैक कर दिया है, असेंबल कर दिया है ताकि वो लेयरिंग लगे। ये जो बड़ा कार्डबोर्ड है, ये जो लिशियस का डब्बा आता है ना, ये उसका है जो मैंने ब्लैक कवर चढ़ाया है। और नोटबुक्स को भी छोटा करने के लिए मैंने सिज़र से काट काट के छोटा किया है और फिर उसको अच्छे से मैंने स्टैक किया है ताकि वो एक अच्छा सा बेस की तरह बन जाए। तो अब ये बेस बन गया है, बस हमें इसके ऊपर इस तरह से शू को फ्लोट करवाना है। और फ्लोट करने के लिए मैंने ग्लू गन का यूज़ किया है। ग्लू गन ये है जो इतने you know भार को भी होल्ड करेगा, तो मैंने इसको सब कुछ चिपकाने के लिए ग्लू गन का ही यूज़ किया है। तो ये बेस पे हमने बॉल चिपका दिया और इसके लिए भी मैंने ग्लू गन यूज़ किया है। और यहाँ पर जो गोल्डन बूट है उसको भी ग्लू गन से ही मैंने चिपका दिया है, तो अच्छे से चिपक गया था। तो ये मेरा मॉडल सक्सेसफुल रहा है। होपफुली आपको अच्छा लगा हो और अगर आपने कभी ऐसा कुछ मॉडल बनाया है तो शेयर कीजिएगा। बाय।